नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Darbhanga में AIIMS बनाने को केंद्र सरकार तैयार। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण की Supplementary result जल्द होगी जारी। Bihar में पकड़ौआ विवाह से फिलहाल राहत नहीं। Gaya में वियतनामी नागरिक समेत तीन Corona के मामले आए सामने। टीम इंडिया की जीत के बाद माहौल को लेकर बीसीसीआई ने शेयर किया वीडियो। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Darbhanga में AIIMS बनाने को केंद्र सरकार तैयार। Bihar के Darbhanga में AIIMS बनाने को लेकर राज्य सरकार के द्वारा दिए गए नए प्रस्ताव को केंद्र सरकार के द्वारा स्वीकृत कर लिया गया है और अब केंद्र सरकार रीस्ट्रक्चर करने में जुटी है। वहीं अब माना जा रहा है कि बहुत जल्द ही केंद्र सरकार के द्वारा Darbhanga AIIMS के निर्माण को लेकर टेंडर की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। मालूम हो कि राज्य सरकार ने केंद्र सरकार को दिसंबर 2023 के पहले सप्ताह में Darbhanga जिले के शोभन बाईपास में Bihar के दूसरे AIIMS के निर्माण का नया प्रस्ताव सौंपा था, जिसे केंद्र सरकार के द्वारा स्वीकार कर लिया गया है। बता दें कि नए प्रस्ताव के तहत Darbhanga AIIMS को फोर लेन की कनेक्टिविटी से जोड़ना है और साथ ही यहां पर जमीन का समतलीकरण कर बिजली और पानी की आपूर्ति बहाल की जानी है। इसके अलावा राज्य सरकार ने यह भी अनुरोध किया है कि वह Darbhanga में नई डिजाइन का AIIMS निर्माण करवाएं जो स्थानीय जरूरतों को पूरा करे। नगर विकास विभाग केंद्र व राज्य की योजनाओं की करेगा समीक्षा। नगर विकास एवं आवास विभाग के द्वारा अपने अधीन चलने वाली सभी केंद्रीय और राज्य स्तरीय योजनाओं जैसे स्वच्छ भारत अभियान, नमामि गंगे, दीनदयाल अर्बन योजना, सभी के लिए आवास, पीएम आवास योजना समेत ऐसी सभी योजनाओं की मौजूदा स्थिति की सघन समीक्षा की जाएगी और इससे संबंधित प्रस्तुतिकरण भी होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह समीक्षा 10 और 11 जनवरी को Bihar की राजधानी पटना के ज्ञान भवन में विभागीय मंत्री सह उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की मौजूदगी में की जाएगी, जिसमें सभी नगर निकायों के कार्यपालक पदाधिकारी, सिटी मैनेजर समेत अन्य संबंधित पदाधिकारी मौजूद रहेंगे। इस दौरान विभाग में आयोजित इस समीक्षा कार्यक्रम में सभी प्रमुख योजनाओं के क्रियान्वयन, ठोस कचरा प्रबंधन और सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट समेत अन्य सभी प्रमुख योजनाओं की मौजूदा स्थिति के बारे में जानकारी मिलेगी। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण की Supplementary result जल्द होगी जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जो Bihar लोक सेवा आयोग द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा के दूसरे चरण की परीक्षा में शामिल हुए थे तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बहुत जल्द ही इस परीक्षा की Supplementary result जारी कर दी जाएगी। इसको लेकर Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के द्वारा आयोग को एक पत्र भेज दिया गया है। बता दें कि इस बारे में Bihar लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष अतुल प्रसाद के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर जानकारी भी दी गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि हाँ, हम कई परिणामों से उत्पन्न रिक्तियों के विरुद्ध टीआरई 2.0 में पूरक परिणामों पर काम कर रहे हैं। बता दें कि विभाग से मिली जानकारी के अनुसार कई अभ्यर्थी ऐसे हैं जो एक से अधिक स्तर के शिक्षक परीक्षा में सफल हुए हैं। ऐसे में कई सीट खाली हो गई है। अब आयोग इन्हीं रिक्तियों के एवज में Supplementary result जारी करेगा।
गृह विभाग से संबंधित लंबित शून्यकाल सूचनाओं पर बैठक आठ को 8 जनवरी 2024 को विधानसभा विस्तारित भवन स्थित समिति कक्ष में शाम साढ़े तीन बजे बिहार विधानसभा की शून्यकाल समिति की विभागीय बैठक होने वाली है, जिसमें गृह विभाग से संबंधित लंबित शून्यकाल सूचनाओं पर चर्चा की जाएगी और कार्रवाई की जानकारी ली जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बैठक में कुल तीन सौ बावन लंबित शून्यकाल सूचनाओं को लेकर जवाब तलब किया जाएगा। इस बैठक को लेकर गृह विभाग के अवर सचिव भवेश कुमार सरदार के द्वारा सभी संबंधित अधिकारियों से लंबित शून्यकाल सूचनाओं को लेकर की गई कार्रवाई की अद्यतन रिपोर्ट मांगी गई है, ताकि उस रिपोर्ट में लंबित सूचनाओं को सही समय पर बिहार विधानसभा को उपलब्ध कराया जा सके। मालूम हो कि 8 जनवरी को होने वाले इस बैठक में सभी संबंधित अधिकारियों को निश्चित रूप से शामिल होने को कहा गया है। Bihar में पकड़ौआ विवाह से फिलहाल राहत नहीं। सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हिमा कोहली एवं अहसानुद्दीन अमानुल्लाह की पीठ के द्वारा पकड़ौआ विवाह या जबरन विवाह को रद्द करने वाले पटना हाई कोर्ट के एक आदेश पर रोक लगा दी गई है और इस पर नोटिस जारी की जाएगी। ऐसे में अगले आदेश तक फैसले के संचालन और कार्यान्वयन पर रोक लगी रहेगी। मालूम हो कि पकड़ौआ विवाह के एक मामले को लेकर पटना हाई कोर्ट के द्वारा नवंबर 2023 में रद्द कर दिया गया था। जस्टिस पीबी बजंत्री और अरुण कुमार झा की पीठ के द्वारा कहा गया था कि विवाह का पारंपरिक हिंदू पर्व सप्त पर्व और दत्त होम के अभाव में वैध नहीं होता है। यदि सप्तपदी पूरी नहीं होती है तो विवाह पूर्ण और बाध्यकारी नहीं माना जाएगा। कुपोषण को समाप्त करने के लिए मास्टर ट्रेनरों का प्रशिक्षण शुरू। बीते दिन से दशरथ मांझी श्रम एवं अध्ययन संस्थान परिसर में Bihar में कुपोषण को समाप्त करने के लिए पोषण ट्रैकर ऐप एवं वृद्धि निगरानी हेतु मास्टर ट्रेनरों को दो दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला की शुरुआत हो गई है, जिसमें बाल विकास परियोजना पदाधिकारी एवं महिला पर्यवेक्षिकाओं को प्रशिक्षित किया जा रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह प्रशिक्षण शिशु पोषण की निगरानी एवं समुदाय तक समेकित बाल विकास निदेशालय, पीड़ामल स्वास्थ्य एवं एनईजीडी टीम द्वारा प्रतिभागियों को दिया जाएगा। मालूम हो कि बीते दिन इस प्रशिक्षण में राज्य के 12 जिलों के प्रतिभागी शामिल हुए, जिसमें अररिया, अरवल, औरंगाबाद, बांका, बेगूसराय, भागलपुर, भोजपुर, बक्सर, Darbhanga, पूर्वी चंपारण, गया एवं गोपालगंज के नाम शामिल हैं। छपरा नगर निगम की दो महिला सफाई कर्मी गणतंत्र दिवस समारोह में जाएंगी दिल्ली। छपरा नगर निगम के नगर आयुक्त के द्वारा सभी सफाई कर्मियों के कार्यों के समीक्षा उपरांत दो सफाई महिला कर्मियों का नाम भारत सरकार के 26 जनवरी के परेड देखने के लिए भेजा गया था, जिसका चयन भारत सरकार की ओर से दोनों सफाई महिला कर्मी का चयन कर लिया गया है। बता दें कि रूबी देवी पति विक्की राम एवं राधा देवी पति संतोष राम को भारत सरकार के द्वारा छब्बीस जनवरी दो हजार चौबीस के परेड देखने के लिए बुलाया गया है, जिसके लिए आने जाने के लिए विभागीय खर्चे पर उनको दिल्ली ले जाया जाएगा। वहीं इन दोनों सफाई कर्मियों के नाम का चयन होने पर सभी कर्मियों में खुशी का माहौल बना हुआ है। सिटी मैनेजर वेद प्रकाश वर्णवाल, नीरज कुमार झा के द्वारा दोनों सफाई कर्मी के चयन होने पर उन्हें बधाई दी गई है।
गया में वियतनामी नागरिक समेत तीन कोरोना के मामले आए सामने। Bihar के गया जिले में एक विदेशी नागरिक बाराचट्टी की एक पांच वर्ष की बच्ची व बाराचट्टी की इक्कीस साल की एक युवती समेत कोरोना के कुल तीन नए मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य डीपीएम नीलेश कुमार के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार विदेशी नागरिक की उम्र पैंतीस वर्ष है। वहीं इन तीन मामलों के साथ अब तक जिले के ग्यारह लोगों की रिपोर्ट पॉजिटिव आ चुकी है। वहीं इसके अलावा एक औरंगाबाद का रहने वाला व्यक्ति भी कोरोना संक्रमित पाया गया है। हालांकि अब तक किसी भी संक्रमित को अस्पताल में भर्ती कराने की जरूरत नहीं पड़ी है। सभी संक्रमितों को होम आइसोलेशन में रखा गया है। वहीं इन मामलों के सामने आने से अब स्वास्थ्य विभाग पूरी तरह से अलर्ट मोड में आ चुका है और लोगों को भीड़ भाड़ वाले इलाके से दूर रहने की अपील की गई है और साथ ही मास्क लगाने को भी कहा गया है। निकाय चुनाव में ओबीसी के आरक्षण को लेकर पटना एचसी में पूरी हुई सुनवाई। पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के विनोद चंद्रन एवं न्यायाधीश पार्थ सारथी की खंडपीठ के द्वारा सूबे में निकाय चुनाव में ओबीसी समाज को आरक्षण मिलेगा या नहीं, इस मामले पर सुनवाई की गई और कोर्ट ने अपने फैसले को सुरक्षित रख लिया है। हालांकि यह सुरक्षित रखा हुआ फैसला कब सुनाया जाएगा, इसको लेकर अभी तक कोई डेट तय नहीं की गई है। मालूम हो कि इससे पहले इस मामले में सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट के द्वारा अपने आदेश में कहा गया था कि प्रावधानों के अनुसार तब तक स्थानीय निकायों में पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण की अनुमति नहीं दी जा सकती जब तक राज्य सरकार दो हज़ार दस में सुप्रीम कोर्ट द्वारा निर्धारित तीन जांच अर्हताएं पूरी नहीं कर लेती। इसके इसके साथ ही यह भी सुनिश्चित करने को कहा गया था कि अनुसूचित जाति, जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण की सीमा कुल सीटों का पचास प्रतिशत की सीमा से ज्यादा न हो। PMCH के पांच डॉक्टरों का वेतन रुका। Bihar के स्वास्थ्य विभाग में सुधार को लेकर कई कदम उठाए जा रहे हैं। इसी कड़ी में एक नया मामला सामने आया है जो Bihar की राजधानी पटना में स्थित PMCH अस्पताल से जुड़ा हुआ है। दरअसल ऐसी जानकारी सामने आई है कि पिछले कई दिनों से ये शिकायत मिल रही थी कि PMCH के रेडियोलॉजी विभाग के रेडियोलॉजिस्ट ड्यूटी से डॉक्टर्स गायब रहते हैं, जिसके बाद अब पीसीसीएच के अधीक्षक डॉक्टर I S Thakur के द्वारा इस मामले को लेकर रेडियोलॉजी विभाग का औचक निरीक्षण किया गया था। तो इस दौरान पांच डॉक्टर गायब मिले, जिसके बाद अब इन पांचों डॉक्टर के वेतन पर रोक लगा दी गई है और सभी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। मालूम हो कि जिन पांच डॉक्टर्स को नोटिस भेजा गया है उसमें senior resident doctor Santosh Kumar Prasad, doctor Meenakshi Ranjan, doctor Priyanka Raj, doctor Pradeep Kumar और डॉक्टर अल्पना पाठक के नाम शामिल हैं। सीएम नीतीश को संयोजक बनाए जाने के चर्चा पर JDU को आपत्ति। Bihar में बीते कुछ दिनों से Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को इंडिया गठबंधन का संयोजक बनाए जाने की चर्चाएं चल रही हैं। इसी को लेकर अब JDU के मुख्य प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा आपत्ति जताई गई है। उन्होंने कहा कि संयोजक पद का सृजन किसने किया है, बार बार बोलना कि संयोजक बनाया जाएगा, कोई एप्लीकेशन दिए हैं क्या, कोई वैकेंसी क्रिएट हुआ है क्या? उन्होंने कहा कि इस तरह का आचरण राजनीति में सही नहीं है। नीतीश कुमार किसी पद के उम्मीदवार नहीं है, लेकिन इस तरह की बात से मन के अंदर टिस का भाव पैदा होता है। नीतीश कुमार की चिंता सीट शेयरिंग को लेकर है। मालूम हो कि इससे पहले Bihar सरकार के मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा भी सीएम नीतीश को संयोजक बनाने पर आपत्ति जताई गई थी और इसे राजनीतिक साजिश बताया गया था।
तेजस्वी पर हुई सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई, इस दिन होगी अगली सुनवाई। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की याचिका पर सुनवाई को 22 जनवरी के लिए टाल दी गई है। बता दें कि सुनवाई में कपिल सिब्बल के द्वारा तेजस्वी यादव के बयान पर सफाई देते हुए हलफनामा दाखिल करने के लिए समय मांगा गया। दरअसल मार्च में तेजस्वी यादव के द्वारा गुजरातियों को ठग कह दिया गया था, जिसको लेकर अहमदाबाद में मानहानि का केस दर्ज किया गया था, जिसके बाद इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर कर दिया गया। अब इसी मामले में हुई सुनवाई को मामले की अगली सुनवाई बाईस जनवरी तक टाल दी गई है। मालूम हो कि तेजस्वी यादव के खिलाफ शिकायतकर्ता के द्वारा दावा किया गया था कि यह बयान सार्वजनिक रूप से दिया गया था और पूरे गुजराती समुदाय को ठग करना सभी गुजरातियों को सार्वजनिक रूप से बदनाम और अपमानित करता है। एक्टर सौरभ शुक्ला पहुंचे Patna, house of variety theatre का किया उद्घाटन। बीते दिन बॉलीवुड एक्टर सौरभ शुक्ला बिहार की राजधानी पटना में स्थित रीजेंट सिनेमा हॉल में स्थित हाउस ऑफ वैरायटी थिएटर का उद्घाटन करने पहली बार पटना पहुंचे थे। बता दें कि इस दौरान उन्होंने कहा कि यह उनका दुर्भाग्य है कि वह पहले पटना नहीं आए थे, पर अब वो खुद को सौभाग्यशाली मान रहे हैं कि वो यहाँ आए। उन्होंने उन्होंने कहा कि अगर उन्हें पटना आकर फिल्म बनाने का मौका मिले तो वो इसे जमशेदपुर न कहकर इसके असली नाम से ही दिखाना पसंद करेंगे। उन्होंने कहा कि मैं अपना नाटक लेकर पटना आना चाहता हूं। आने वाले दिनों में ऐसा भी हो सकता है कि हाउस ऑफ वैरायटी थिएटर में मनोज वाजपेयी, नवाजुद्दीन सिद्दीकी जैसे कलाकार भी दिख जाएं। मालूम हो कि हाउस ऑफ वैरायटी थिएटर में एक साथ उनचास लोग बैठ सकते हैं। इसका उद्देश्य विविध कला और सांस्कृतिक गतिविधियों के साथ एक गतिशील होना है। टीम इंडिया की जीत के बाद माहौल को लेकर बीसीसीआई ने शेयर किया वीडियो। केपटाउन में टीम इंडिया के द्वारा साउथ अफ्रीका के खिलाफ खेलकर शानदार जीत हासिल की गई। वहीं अब इस जीत के बाद खेल के मैदान से ड्रेसिंग रूम तक का माहौल कैसा था, इसको लेकर बीसीसीआई के द्वारा सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर किया गया है, जिसमें टीम इंडिया के विनिंग मोमेंट को दिखाया गया है। बता दें कि इस वीडियो के शुरुआत में टीम इंडिया का ड्रेसिंग रूम दिखाया गया है, जिसमें शुभमन गिल और यशस्वी जायसवाल जश्न मनाते हुए दिख रहे हैं। भारतीय टीम ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ एल्गर को एक जर्सी गिफ्ट की। इस पर सभी खिलाड़ियों ने ऑटोग्राफ दिए। टीम इंडिया के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज भी खास अंदाज में नजर आए। रोहित शर्मा और डीन एल्गर ने ट्रॉफी शेयर की। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव तीन शून्य रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव शून्य सात रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात नौ रुपए प्रति लीटर मिल रहा। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ छह रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह तीन रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन आठ रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य आठ रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव तीन पांच रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव नौ नौ रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, नगर विकास विभाग केंद्र व राज्य की योजनाओं की समीक्षा कब करेगा? ऑप्शन ए दस और ग्यारह जनवरी, ऑप्शन बी बारह और तेरह जनवरी, ऑप्शन सी चौदह और पंद्रह जनवरी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 10 और 11 जनवरी। अगला सवाल, गृह विभाग से संबंधित लंबित शून्यकाल सूचनाओं पर बैठक कब आयोजित की जाएगी? ऑप्शन ए 6 जनवरी 2024, ऑप्शन बी 7 जनवरी 2024, ऑप्शन सी 8 जनवरी 2024, ऑप्शन डी 9 जनवरी 2024। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 8 जनवरी 2024। अगला सवाल, भारत सरकार के 26 जनवरी के परेड को देखने के लिए छपरा के किन दो सफाई कर्मियों का चयन किया गया है? Option A Ruby Devi, option B Radha Devi, option C option A और बी दोनों, ऑप्शन डी केवल ऑप्शन ए। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ऑप्शन ए और बी दोनों। PMCH के कितने डॉक्टरों के वेतन पर रोक लगाई गई है और कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी आठ, ऑप्शन डी दस। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पांच। अगला सवाल, आज Gaya में डीजल की कीमत क्या है? ऑप्शन ए चौरानवे दशमलव शून्य नौ, ऑप्शन बी पंचानवे दशमलव छह तीन, ऑप्शन सी चौरानवे दशमलव सात नौ, ऑप्शन डी पंचानवे दशमलव तीन एक। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पंचानवे दशमलव तीन एक। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अर्जुन राम, मदन कुमार मोहित, राजदीपक कुमार, कुश कुमार यादव, नीरज कुमार, नौशद राजा, बाबूलाल मरांडी, धनंजय कुमार, रवि कुमार राम, अनवर करीम खान, ऋषिकेश शाह, प्रमोदित कुमार, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, राजकिशोर महतो। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार पकड़ा हुआ विवाह सही है या गलत? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए लिखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।